हिंगनघाट तालुका के अलीपुर पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले दर्दे टाकली के आरोपी को नाबालिग का विनयभंग करने पर सख्त मजूरी सह पाँच साल की शिक्षा व अट्ठाईस हजार रुपए दंड की सजा जिला व सत्र न्यायाधीश श्रीमती वर्षा पारगांवकर ने सुनाई है।
उक्त घटना 16 जुलाई 2018 को घटी थी। इसमें का आरोपी महेंद्र उर्फ लल्ला उत्तम पालिका ने पीड़ित को खुद के घर बुलाकर घर का दरवाजा बंद करके उसे प्लास्टिक की डोरी से बांध दिया और जान से मारने की धमकी देकर उसका विनय भंग किया। इसकी तकरार पीड़ित ने अलीपुर थाने में की है। अलीपुर पुलिस ने प्रकरण में जांच करके कलम तीन सौ चौपन बी, तीन सौ तेईस, तीन सौ बयालीस, तीन सौ चौपन व पाँच सौ छह तथा पोक्सो के तहत कार्रवाई की। इस मामले में सबूत के साथ हिंगनघाट के जिला व सत्र न्यायाधीश के न्यायालय में प्रकरण दाखिल किया गया। उपरोक्त प्रकरण में सरकार की ओर से शासकीय अभियोक्ता एडवोकेट दीपक वैद्य ने बाजू रखी थी। शासन की ओर से कुल नौ गवाह पेश किए गए। प्रकरण में एडवोकेट वैद्य ने प्रखरता से युक्तिवाद किया। प्रकरण में जांच अधिकारी के तौर पर सहायक पुलिस निरीक्षक प्रवीण डांगे ने काम किया। कोर्ट पैरवी अधिकारी के तौर पर पुलिस हवालदार राजेंद्र बेले ने विशेष परिश्रम किए। सरकारी पक्ष व आरोपी पक्ष का युक्तिवाद सुनकर न्यायाधीश वर्षा पारगांवकर ने आरोपी विरुद्ध विविध कलम और पॉक्सो अंतर्गत कुल पाँच साल सख्त मजदूरी सह कारावास की शिक्षा व अट्ठाईस हजार रूपए का दंड और दंड न भरने पर चौदह माह के कारावास की सजा सुनाई। INBCN News के लिए हिंगनघाट से रवि यनोरकर की रिपोर्ट।